नमस्कार, capital tv का प्राइम टाइम शो देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद Swati Maliwal के मारपीट मामले में Delhi पुलिस को Arvind Kejriwal के पीए Bibhav Kumar के खिलाफ सबूत मिल चुके हैं। Delhi पुलिस बिभव को लेकर Mumbai गई थी। Mumbai जहां बिभव ने अपने फोन का डेटा किसी अन्य व्यक्ति या डिवाइस पर ट्रांसफर करने से पहले अपने फोन को फॉर्मेट कर दिया था। और खबरों के मुताबिक Delhi पुलिस ने जो सबूत बरामद किए हैं वो Mumbai एयरपोर्ट के नजदीकी इलाके से किए हैं। अब फोन के डेटा को रिट्रीव करने की पूरी कोशिश है। साथ ही पुलिस ये भी पता लगाने की कोशिश में है कि फोन से डिलीट किया गया डेटा सबूत मिटाने के लिए किया गया या किसी अन्य कारणों से नष्ट किया गया था। तो Swati Maliwal केस में जांच कहां तक पहुंची, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief DrManishKumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Swati Maliwal के साथ हुई मारपीट के मामले में जांच अब तक कहां तक पहुंची है?
भाई जांच के बारे में बताऊंगा, लेकिन अभी अभी एक पहली बार Arvind Kejriwal ने मुंह खोला है।
जी।
Arvind Kejriwal ने एक interview में कहा कि Swati Maliwal के साथ न्याय होना जरूरी है। मैं चाहता हूं कि उनके साथ न्याय हो। और मैं अभी इस बारे में कुछ नहीं इसलिए कह सकता कि दो दो वर्जन हैं, घटना एक, वर्जन दो। घटना कहां घटी? आपके घर में, और उसके बाद भी आपको दो दो वर्जन कान में सुनाई दे रहे हैं। आपने अपने स्टाफ से, अपने लोगों से पूछताछ करने की कोशिश नहीं की। ईमानदार होते, वाकई में न्याय दिलाना चाहते तो आज मौका था interview में कहते कि मेरे पास जो जानकारी है, मेरे घर के अंदर ये सारी चीजें हुई। लेकिन आपको करनी है राजनीति, आपको बचाना है Bibhav Kumar को। आप पूरी तरीके से ऐसे कुचक्र में फंस गए हो कि ना खाए बन रहा है ना उगले बन रहा है। तो जैसे ये interview आया, Swati Maliwal ने भी Kejriwal पे पहला हमला किया, ट्वीट किया, after unleashing the entire army of leaders and volunteers at me, calling me a BJP agent, Assassinating my character, leaking edited videos, victim shaming me, roaming around with the accused, letting him re-enter the crime scene and tamper evidences and protesting in favor of the accused. The chief minister, in whose drawing room I was beaten up, has finally said that he wants free and fair investigation in the matter. Irony died a thousand death. I don't buy this one a bit. क्या आरोप लगा रही है कि ये सब Kejriwal ने किया? Kejriwal ने अपने लीडर्स और अपने वॉलंटियर्स को मेरे पीछे छोड़ दिया कि बदनाम करो इसको, कहीं से लेकर के आओ। अभी तक क्या था? अभी तक इशारे में चल रहा था कि मेरे पर्सनल फोटोज मांगे जा रहे हैं, ये किया जा रहा है वो। अब तो इस ट्वीट के बाद ये साफ हो गया कि ये सब कुछ Kejriwal करवा रहा है। मेरे कैरेक्टर का असैसिनेशन जो है वो Kejriwal करवा रहा है। Leaking edited videos, victim shaming, roaming around with accused. बोले ये न्याय दिलवाएंगे, free and fair election, free and fair investigation चाहते हैं, और जो अक्यूज्ड है उसको अपने साथ लेकर के घूम रहे थे। आगे क्या कहा कि इससे भी बड़ी चीज, you allowed the accused to revisit the crime scene. जहां ये सारी घटनाएं घटी उस जगह पे आपने अक्यूज को वापस आने दिया so that he can tamper with the evidences. और आप कह रहे हो फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन, ये तो लपेटे में आ गए। कल इस पे ज्यादा खेल होगा। मैं बार बार कह रहा था, लिहाज का पर्दा है, वो पर्दा आज गिर गया।
अब तो ये भी कहा जा रहा है कि Swati Maliwal के केस में Kejriwal से भी जल्द पूछताछ होगी।
बिल्कुल पूछताछ होगी। घर आपका, पार्टी आपकी, पीए आपका, ड्राइंग रूम आपका, नेता आपकी, है पिटने वाला और पिट जाने वाली, ये दोनों ही आपके ही हैं। और आपके नाक के नीचे वो जो एविडेंस दिए जा रहे हैं वो ब्लैंक आ जा रहा है।
सीसीटीवी फुटेज मिटाया गया है।
तो पूछताछ की जाएगी ना। क्या पूछताछ की जाएगी? एक ऐसा सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब Kejriwal नहीं दे पाएंगे।
हम्म।
वो सवाल क्या है कि किस हैसियत से चीफ मिनिस्टर के घर के अंदर Bibhav Kumar मौजूद था?
किस हैसियत से? क्योंकि आप चीख रहे हो, चिल्ला रहे हो, बता रहे हो दुनिया को मेरे पीए को अरेस्ट कर लिया। ये आपका पीए नहीं है। आधिकारिक तौर पे अप्रैल तेरह को ही उसे हटा दिया गया था। फिर वो वहां क्या कर रहा था, और जब वहां पे था तो फिर आपने उसे अपने साथ, एक अक्यूज को आप अपने साथ लेकर के कहां गए, फिर उसे वापस क्यों आने दिया? आपने तो शपथ खाई है और कोई प्राइवेट घर नहीं है आपका, चीफ मिनिस्टर का आधिकारिक निवास है। यहां ये सारी चीजें तो ये लपेटे में आएंगे।
लेकिन अचानक से ऐसा क्या हो गया कि Kejriwal अब तक तो चुप थे Swati Maliwal के केस में, अब वो बोल रहे हैं, भले ही थोड़ा बोला लेकिन बोल।
देखिए, बोलना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि ये राजनीतिक जंतु है, ये सांस भी लेता है राजनीति के लिए, खांसता भी है राजनीति के लिए, शर्ट भी पहनता है राजनीति के लिए, चप्पल भी पहनता है राजनीति के लिए। ये अपने आप में एक विचित्र प्राणी है। तो इसको ये मालूम चल रहा है कि वो जो आते ही हजार रुपया महिलाओं को देंगे, महिलाओं का वोट लेने के लिए ये तमाम तरह की, ये जो पिटाई हो गई, वो जो महिला वाला जो प्लैंक था जिससे वो वोट गार्नर करना चाह रहा था Kejriwal, वो पूरा का पूरा गिर गया, खत्म हो गया, नष्ट हो गया। और जब इसको छटपटाहट हो रही कि नहीं, ये Swati Maliwal का केस अगर आप चुप रहोगे तो ये नुकसान करेगा, तो ये राजनीतिक नुकसान, वोट का नुकसान तो ये किसी कीमत पे बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो इसने ये कहा कि हम भाई हम संत हैं, हम free and fair election investigation चाहते हैं। अरे फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन के बाधक तो आप ही हो। आपने अक्यूज को मदद की, आप तो आरोपी के मददगार के रूप में आपसे पूछताछ होगी। ये कहते ना, बड़ा संत महात्मा बन जाने से काम थोड़ी चलता है। अब ये कहानी तो खत्म हुई, क्यों फंसेंगे और क्यों ऐसा करना पड़ रहा है? भाई मनीष सिसोदिया जेल गया, आप बाहर नहीं आए। सत्येंद्र जैन जेल गया, आप बाहर नहीं आए, आप प्रोटेस्ट नहीं किए। Sanjay Singh भी जेल में गया, आपने प्रोटेस्ट नहीं किया। वो विनय विजय नायर वो जेल गया, वो आपने प्रोटेस्ट नहीं किया। विभव चला गया, आप सड़क पे आ गए, क्यों? इसी का सवाल, इसी का जवाब तो Mumbai में लेकर के गई थी टीम, जहां पुलिस को उसके फोन से तीन तीन लोकेशंस के बारे में मालूम चला, जहां उसने अपने फोन को फॉर्मेट किया था। वो फोन फॉर्मेटिंग के दौरान उसने किसी और डिवाइस में अपने डाटाज को ट्रांसफर किया।
उसको लोकेट करना, उस व्यक्ति को लोकेट करना, तीन चार लोगों से पूछताछ हुई है, अलग-अलग जगहों पे जहां-जहां ये गया उससे बातचीत हुई है, ये सारी चीजें। और पुलिस के सूत्र बता रहे हैं कि उस फोन के डाटा को रिट्रीव करने की तैयारी चल रही है। फोन का डाटा रिट्रीव हुआ, कई सारे जो कंकाल जो है वो ढड़मड़ा करके गिरेंगे बाहर, खबरों का जो है मैंने भंडार आ जाएगा बाहर, क्योंकि ये विभव कुंजी है Kejriwal के सारे काले कारनामों की। कहाँ कहाँ किससे बात हुई, नहीं हुआ, ये सारा फोटो, डाटा, डिटेल, ईमेल, ये सब, ये सब उस डाटा के साथ आ जाएगा। और उधर अमित शाह वैसे ही ताल ठोक रहे हैं कि चार तारीख को जो है जो कुर्सी से जो चिपका हुआ है जो फेविकॉल से, वो फेविकॉल जो है वो हट जाएगा।
तैयारी करके बैठे हैं
Supreme court, high court, high court ने क्या कहा? मनीष सिसोदिया का बेल रिजेक्ट हुआ, हाई कोर्ट ने क्या कहा कि तो फ्रॉड है। बताइए, पब्लिक ओपिनियन के नाम पे, पब्लिक सजेशंस के नाम पे आपने उसमें भी गड़बड़ी कर दी। हाईकोर्ट का जजमेंट पढ़ने पे तो साफ-साफ कहा जा रहा है कि सत्ता के नशे में ये लोग जो है अपनी सत्ता का दुरुपयोग कर रहे थे, घोटाला करने के चक्कर में इन लोगों ने कानून की ऐसी की तैसी कर दी और इसलिए बेल नहीं मिला है। अब कुछ दिन बाकी है, Kejriwal को वापस जेल जाना है, उसकी भी तैयारी करनी है कि मैं जेल गया और फेविकोल अमित शाह ने हटाया तो उस जगह पे किसको बिठाया जाए? किसी और को नहीं बिठाएगा, पत्नी बैठेगी। इसलिए नहीं कि Delhi की जनता और ये पार्टी वो सब नहीं, शीश महल नहीं छोड़ना है। बड़े शौक से बनाया हूं मैं, और प्राइवेटली अपने दोस्त यारों को ये कहता है कि हमने ऐसी राजनीतिक घुट्टी पिलाई है Delhi के लोगों को, ऐसा बेवकूफ बनाया है, ऐसा पासा हमने चला है कि अगले चालीस साल तक मैं मुख्यमंत्री बना रहूंगा, किसी माई के लाल की ताकत नहीं है कि मुझे हरा सके। इसलिए उसने ये घर बनाया है और इसके लिए कुछ भी वो करेगा। और आम आदमी पार्टी पारिवारिक पार्टी बनेगी, जिस तरह से समाजवादी पार्टी है, जैसे आरजेडी है, लालू की पार्टी, मुलायम सिंह की पार्टी, उद्धव ठाकरे की पार्टी है, बादल की पार्टी, कांग्रेस पार्टी, ये तमाम लोग, डीएमके, जितने भी चारों तरफ जो भ्रष्टाचारियों का पूरा गैंग है, ये सब उसी रास्ते पे Kejriwal निकल पड़े हैं। आपने Swati Maliwal का जिक्र करके और जो बात आपने कही, जो एक भी शब्द मानने को तैयार नहीं है Swati Maliwal, लिहाज का पर्दा उठ गया है। एक दो दिन में ये लड़ाई और भी मजेदार होने वाली है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो स्वाति मालीवाल केस में जांच तेजी से आगे बढ़ रही है। जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, Kejriwal के लिए मुसीबत बढ़ती जा रही है। तो वहीं स्वाति मालीवाल हर दिन ट्वीट कर कुछ ना कुछ बड़ा खुलासा भी कर रही है। सुबह ही उन्होंने ट्वीट करके लिखा था कि उनके खिलाफ गंदी बातें बोलने और उनकी पर्सनल फोटोज लीक करने जैसे आदेश आम आदमी पार्टी के नेताओं को दिए गए हैं। तो वहीं पहली बार Arvind Kejriwal की तरफ से भी प्रतिक्रिया सामने आई है। अब देखना होगा इस पूरे मामले को लेकर Delhi पुलिस का अगला कदम क्या कुछ होता है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।